अस्सलाम वालेकुम आज यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब बिल्कुल ठीक होंगे। आप देख रहे हैं मुस्लिमा व्लॉग्स और आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं डिफरेंट TYPES OF BRAS के बारे में, ठीक है? तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। अच्छा तो इसमें सबसे पहले हमारे पास आ जाती है पैडेड ब्रा। पैडेड ब्रा इस वजह से यूज़ की जाती है कि मतलब आपके जो ड्रेस की जो फिटिंग है वो ज़्यादा अच्छे से आ सके। अच्छा अब ये किन गर्ल्स के लिए हम इस पे बात करेंगे स्टेप बाय स्टेप कि ये किन गर्ल्स के लिए ज़्यादा सूटेबल है। ये मतलब उन गर्ल्स के लिए ज़्यादा प्रेफरेबल रहती है मतलब जिनका साइज़ कम होता है, ठीक है ना? तो वो ये पैडेड ब्रा जो है वो यूज़ कर सकते हैं। लेकिन जिनका मतलब पहले ही वो साइज़ में ज़्यादा है तो वो उनके लिए इतनी ज़्यादा सूटेबल नहीं होती है, क्योंकि you know वो फिर इतना वो नहीं रहता ना मतलब देखने में इतनी अच्छी लुक वो नहीं रहती, वो नॉन पैडेड की तरफ ज़्यादा मतलब प्रेफर उनको करना चाहिए, ठीक है। अच्छा पैडेड ब्रा के क्या बेनिफिट्स हैं कि मतलब ये मतलब एक तो स्किन को बहुत ज़्यादा सॉफ्ट रखती है और मतलब कंफर्टेबल होती है पहनने में, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट बात करते हैं नॉन पैडेड पे, ठीक है। ये इसमें कॉटन की आ जाती है ब्रा। अच्छा जी, इसके बाद हम बात करते हैं वायर्ड ब्रा, ठीक है ना, जिसे आ, आप लोग वो भी कहते हैं पुशअप ब्रा भी कहते हैं। लेकिन आ, अच्छा उससे ये होता है ना कि आप लोगों का मतलब आ, बहुत ज़्यादा अच्छी फ़िटिंग बहुत ज़्यादा अच्छी मिल जाती है, कवरेज बहुत ज़्यादा अच्छी मिल जाती है, आउटर लुक बहुत ज़्यादा खूबसूरत दिखती है और आप अपनी पर्सनैलिटी में बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंट सा फ़ील करती हैं, ठीक है। तो ये हमारे पास आ जाती है। इसके बाद हमारे पास आ जाती है स्पोर्ट्स स्पोर्ट्स ब्रा, ठीक है। वो स्कूल गोइंग लड़कियों के लिए बहुत ज़्यादा बेस्ट रहती है, बहुत कंफर्टेबल रहती है और वो तो उनको ज़रूर रखनी चाहिए, ठीक है। उसके बाद आ जाती है जी हमारे पास नॉन वायर्ड ब्रा, ठीक है। और नॉन वायर्ड जो है वो भी जो है ना इंडिया पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा यूज़ की जाती है। अच्छा तो उसके बाद हम बात करते हैं कॉटन ब्रास पे, ठीक है। तो जैसे कि अब गर्मियाँ हैं तो ज़्यादातर यूज़ ही वही होंगी। आपको पता है कि मतलब पहले तो कपड़े <laughs> यूज़ करना उस उससे मतलब इनर साइड पे ये इनर वेयर्स करना तो बहुत ज़्यादा ना पसीना और गर्मी वगैरह जो है ना उसकी वजह से तो ये कॉटन की ना प्रेफरेबल रहती है। अच्छा तो अच्छा तो नेक्स्ट हम बात करते हैं टी शर्ट ब्रास के बारे में। टी शर्ट ब्रास जो है वो भी बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल होती हैं और अपनी कलेक्शन में ज़रूर रखनी चाहिए। जब आप टी शर्ट वगैरह वेयर कर रही हैं तो उसके साथ वही जाएगी, ज़ाहिर सी बात है। हाँ और मैं यहाँ पे आप लोगों को बताते चलूँ कि हर ड्रेस के लिए अलग से एक मतलब स्पेशल ब्रा होती है, तो आप लोगों को इस चीज़ का ख्याल रखना चाहिए। ये नहीं है कि आप किसी और ड्रेस कोई और पहन रही हैं और साथ में उसका आप उसके साथ नहीं जा रही हैं तो वो फिर बहुत ज़्यादा मतलब पेंडू सी और ख़राब सी आप लोग को लुक देता है।
ऐसे इन्फॉर्मेटिव टॉपिक्स पे वीडियोस बनाने के लिए बहुत ज़्यादा हिम्मत और करेज चाहिए होती है। तो अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें और लाइक का बटन भी ज़रूर प्रेस कर दें ताकि न्यू आने वाली वीडियोस आप लोगों को टाइमली मिल जाएँ। ठीक है, और अच्छा उसके बाद हम बात कर रहे थे टी शर्ट ब्रास पे, फिर नॉन पैडेड ब्रास पे हमने बात की। अच्छा तो आ, आ, उसके बाद जो है ना हम लोग बात करते हैं। अच्छा तो इसके बाद हम बात करते हैं what is मतलब which bra is bigger A और बी ठीक है ए और बी में से कौन सा साइज़ बड़ा होता है? That number represents your cup size ठीक है आपके कप साइज़ को ये रिप्रेजेंट करता है। For less than one inch you are A A cup ठीक है ए होगा आपका और for one inch you are an A cup for two inch you are on a B cup ठीक है और for three inches you are a C cup और फॉर फोर इंचेस आपने ये इंचेस अपने नाप लेने हैं you are in a area of D cup and for five inches you are in a area of D D cup ठीक हो गया, ये मैंने सारी आपको डिटेल्स प्रोवाइड कर दी हैं। हाँ which bra is best for thirty four sizes ठीक है? तो मैं आप लोगों को यहाँ बता देती हूँ थर्टी फोर साइजेस के लिए कौन कौन सी बेस्ट है। टी शर्ट ब्रास है, फिर लेस ब्रा है, फिर पुशअप ब्रा है, फिर प्लंक नेक है, फिर स्पोर्ट्स ब्रा है, ठीक है? ये कुछ मैंने यहाँ पे नाम मेंशन कर दिए हैं जो कि आप लोगों के लिए काफ़ी फ़ायदा मंद रहेंगी, आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा यहाँ से गाइडेंस मिल गई होगी। अच्छा आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब तो ज़रूर कर दें क्योंकि आप लोगों ने अभी तक देखा होगा कि मेरे सिर्फ थ्री फिफ्टीन सब्सक्राइबर्स हैं और मैं इतनी मेहनत कर रही हूँ चैनल पे, इतनी मेहनत कर रही हूँ, दिन की पाँच पाँच छः छः दस दस वीडियोस भी अपलोड कर रही हूँ, लेकिन जो है ना अभी तक I don't know आप लोग चैनल को सब्सक्राइब क्यों नहीं कर रहे हैं। हालांकि मुझे वाई टी स्टूडियो में शो होता है कि आप लोग ना मेरी इंडिया में ज़्यादा मेरी वीडियोस को देखा है और पसंद किया जाता है, तो फिर आप लोगों को चाहिए कि आप मेरा चैनल सब्सक्राइब भी कर दें ताकि जो है ना ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को आ, मेरी वीडियो जो है वो जा सके और फ़ायदा मिल सके ज़्यादा से ज़्यादा ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को। अच्छा जी, वाई वेयर पैडेड ब्रा, हम क्यों पैडेड ब्रा हम लोग क्यों पहनते हैं, ठीक है, ये मैं अब आपको बताती हूँ। The pads in the bra cup adds fullness to the breast and enhance the appearance by making them looking rounder. ठीक है, जब हम लोग पैडेड ब्रा पहनते हैं तो जो ब्रेस्ट है वो उसमें फुलनेस आती है, ठीक है, और इन्हेंस ये ना अपीयरेंस को बढ़ाता है, बढ़ाती है। ये पैडेड की बात कर रही हूँ, पैडेड ब्रा की, और जो ब्रेस्ट है वो राउंडेड, ज़्यादा राउंडेड दिखते हैं, ठीक है। If you are looking for a bra that can flatter your figure then you are you might wanna try different levels of padding. In fact any padded bra can actually help your breast tissues appear firmer and fuller.
अच्छा तो ये थी आज की बहुत ही इंफॉर्मेटिव वीडियो। वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। वीडियो को लाइक भी कर दें। ये आप लोगों की तरफ से हमारे लिए एक छोटी सी मोटिवेशन होती है, हमारा आ, मतलब प्राइज़ होता है, इनाम होता है। तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें, मेरी यूट्यूब फैमिली का हिस्सा बन जाएँ और कमेंट सेक्शन में आके ज़रूर मुझे बताएं कि आपको आज की मेरी वीडियो कैसी लगी है। और इससे आगे जो है वो आप लोग वीडियो को एंजॉय करें और जो है ना मुझे ज़रूर बताइएगा अगर आप लोगों को कोई गाइडेंस वगैरह इस रिलेटेड चाहिए होगी। और मिलती हूँ न्यू वाली वीडियो में, तब तक के लिए मुझे दें इजाज़त। Bye bye, take care.